काले चने खाने के बहुत ही फ़ायदे होते हैं तो हमें हफ़्ते में एक दिन खुद भी खाना चाहिए और अपने बच्चों को भी खिलाना चाहिए। आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी चना मसाला की रेसिपी, जो आप लोग ढाबा रेस्टोरेंट में खाते हैं चना मसाला, उससे भी ये लाख गुना अच्छी लगेगी। बहुत ही ज़बरदस्त बनती है, बहुत ही सिंपल है। तो चलिए फिर आज हम इसे घर पर ही बनाते हैं। चना मसाला की सब्ज़ी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है दो कप चना, जिसे मैंने रात में ही भिगा लिया था। आप देख सकते हैं अच्छे से ये फूल गया है। हम पानी से इसे साफ़ कर लेंगे। ख़ास बात यह है कि हम इसमें चने को बॉयल नहीं करेंगे, हम डायरेक्ट ही बनाएँगे। तो ग्रेवी के लिए यहाँ पर लिया है टमाटर, हरी मिर्च और लहसुन। इनको हमें कट कर लेना है, पेस्ट नहीं बनाना है। प्याज हमने कट कर लिए हैं, हरी मिर्च कट कर लिए हैं, लहसुन कट कर लिए हैं और टमाटर कट कर लिए हैं। इसे हम बनाएँगे प्रेशर कुकर में। तो यहाँ पर हमने गैस पर रख दिया एक प्रेशर कुकर और जब ये अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें डाल देंगे हम सरसों का तेल, क्योंकि चना मसाला की सब्ज़ी सरसों के तेल में ही अच्छी बनती है। तेल गर्म हो जाएगा तो आधा चम्मच डाल देंगे हींग और कुछ साबुत मसाले डाल देंगे, जैसे कि बड़ी इलायची, दालचीनी, छोटी इलायची, काली मिर्च, लौंग और जीरा। मसालों को हल्का सा भून लेंगे। उसके बाद कटी हुई ये जो हरी मिर्च और लहसुन है ये डाल देंगे। साथ ही ये जो कटा हुआ प्याज है ये डाल देंगे। ये जो चना मसाला की सब्ज़ी है इसके लिए प्याज और टमाटर थोड़ा ज़्यादा ले लें। तो मैंने दो कप चना के लिए तीन मीडियम साइज़ का प्याज लिया है और टू मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है। प्याज को हल्का सा भून लेंगे और उसके बाद ये कटा हुआ टमाटर डाल देंगे। इनको भी हम अच्छे से भून लेंगे। और अगर आप चाहें तो यहाँ पर काले चने को पहले ही खड़े मसालों के साथ बॉयल कर लें, लेकिन हम बॉयल नहीं करेंगे क्योंकि बहुत ही सिंपल तरीका और बहुत ही टेस्टी बनता है। उसके बाद साथ ही ये जो काला चना है ये भी हम डाल देंगे। अब चना को भी हम टमाटर और प्याज के साथ अच्छे से भूनेंगे, ज़्यादा नहीं, एक से दो मिनट तक आप इसे अच्छे से भून लें लो टू मीडियम फ्लेम पे। और उसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे स्वादानुसार नमक और साथ ही इसमें डाल देंगे हम मसाले, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच के करीब हम इसमें डाल देंगे छोले मसाले, जो भी आप खाते हो, जो आपके पास हो। एक चम्मच के करीब डाल देंगे हल्दी पाउडर। और अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो इसमें आधा चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर भी डाल दें। मैंने नहीं डाला है क्योंकि मैं यहाँ पर हरी मिर्च का इस्तेमाल की हूँ। मसालों को भी हम चने के साथ एक से दो मिनट तक भून लेंगे और जब एक से दो मिनट हो जाए उसके बाद हमें इसके अंदर डालना है पानी, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे। मैं यहाँ पर आधा कप के करीब इसमें पानी डाल रही हूँ। अच्छे से एक बार हम मिक्स कर देंगे। ऊपर से भी आप थोड़ा सा चाहे तो यहाँ पर गरम मसाला या छोले मसाले डाल दें। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें हम कटा हुआ धनिया पत्ती डाल देंगे और इसमें एक या दो कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। उसके बाद अच्छे से एक बार मिक्स करके हम प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और कम से कम सात से आठ सीटी आने देंगे, क्योंकि ये जो काले चने होते हैं पकने में थोड़ा टाइम लेता है। तो इसमें हम सात से आठ सीटी आने देते हैं। यहाँ पर सीटी आ गई है तो प्रेशर कुकर का ढक्कन खोलकर एक बार हम सब्ज़ी चेक कर लेते हैं। यहाँ पर आप सब्ज़ी का कलर देख सकते हैं। एक बार आप थोड़ा सा नमक चेक कर लें और चने चेक कर लें कि ये अच्छे से पका है या नहीं। अगर आपको थोड़ा बहुत टाइट लगता है तो एक से दो सीटी इसमें और लगा दें। आप देख सकते हैं चने काफ़ी अच्छे से पक गए हैं। हम इसे गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। इसे आप राइस, चपाती, पूड़ी, नान, रोटी किसी के भी साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी लगता है। बहुत ही सिंपल ये रेसिपी है। एक बार इस तरह से इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अपना अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। वीडियो पसंद आई हो दोस्तों तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दें। मेरे चैनल पे आप पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें।